आज बात ayodhya gang rape मामले की। ayodhya के भदरसा इलाके में गैंगरेप का शिकार हुई पीड़ित किशोरी की मां के मुख्यमंत्री yogi adityanath से मुलाकात के बाद अचानक पूरा पुलिस और प्रशासनिक अमला एक साथ एक्टिव हो गया। योगी सरकार एक्शन में आ गई। मुकदमा लिखने में देरी और त्वरित कार्रवाई नहीं करने के कारण जहां चौकी इंचार्ज और थानाध्यक्ष को सस्पेंड कर दिया गया, वहीं दूसरी तरफ मुख्य आरोपी मोइद खान की प्रॉपर्टी की जांच और कार्रवाई दोनों एक साथ शुरू हो गई। पीड़ित बच्ची की मां से सीएम योगी की मुलाकात के चौबीस घंटे ही हुए थे कि आरोपी सपा नेता मोइद खान की बेकरी को बुलडोजर से ढहा दिया गया। बेकरी जो कि तालाब की जमीन पर तीन हजार स्क्वायर फीट में बनी थी। इधर मुख्यमंत्री ने प्रशासन को निर्देश दे दिए कि अपराधी चाहे किसी भी पार्टी से जुड़ा हो, उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी ही चाहिए। तो कार्रवाई तो हो ही रही है, लेकिन अभी तक आरोपी मोइन खान की एक प्रॉपर्टी को ध्वस्त भी किया जा चुका था। इसके बाद प्रशासन का बुलडोजर सपा नेता की दूसरी बिल्डिंग पर पहुंचा, लेकिन बिल्डिंग में पी एन बी बैंक चल रहा था, इस वजह से बिल्डिंग को तोड़ा नहीं गया अभी। हालांकि प्रशासन ने बैंक को एक हफ्ते में खाली करने का नोटिस दे दिया है। लेकिन पैंसठ साल के आरोपी मोहित खान की चार और प्रॉपर्टी हैं जिस पर बुलडोजर चलाने की तैयारी है योगी सरकार की। इसमें सपा नेता मोहित खान का घर भी शामिल है। प्रशासन ने सपा नेता की एक करोड़ की जमीन को भी चिन्हित कर लिया है। इसके अलावा और भी तफसील जारी है। इधर योगी सरकार में मंत्री संजय निषाद सुबह खुद पीड़ित बच्ची से मिलने अस्पताल पहुंचे। बाहर निकलकर उनका दुख भी जाहिर हुआ। उन्होंने आरोप भी लगाया अखिलेश पर कि अखिलेश का पी डी ए झूठा है। लगता है कि इन अपराधियों के सहारे ही अखिलेश ने जीत हासिल की है लोकसभा में। उधर पुलिस ने दो और सपा नेताओं समेत कुल तीन पर एफ आई आर दर्ज की है। पुलिस ने बताया कि आरोपियों में भदरसा नगर पंचायत के चेयरमैन मोहम्मद राशिद, सपा नेता जयसिंह राणा और एक दूसरा शख्स भी है। पुलिस का कहना है कि तीनों अस्पताल में भर्ती बच्ची से मुलाकात के नाम पर पहुंचे थे। वहां परिवार पर इस मामले में सुलह करने का दबाव भी इनके जरिए बनाया गया। जब पीड़ित परिवार ने सुलह से इनकार कर दिया तो परिजनों को धमकाते हुए जान से मारने की धमकी तक दी गई इस पीड़ित परिवार को। तो एक तरफ बुलडोजर एक्शन हो रहा था, दूसरी ओर सपा प्रमुख akhilesh yadav सोशल मीडिया पर अपना बयान जारी करते हैं। वो कहते हैं कि कुकृत्य के मामले में जिन पर भी आरोप लगा है उनका डी एन ए टेस्ट कराकर इंसाफ का रास्ता निकाला जाए, ना कि केवल आरोप लगाकर सियासत की जाए। जो भी दोषी हो उसे कानून के हिसाब से पूरी सजा दी जाए। लेकिन अगर डी एन ए टेस्ट के बाद आरोप झूठे साबित हों तो सरकार के संलिप्त अधिकारियों के खिलाफ जी उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए, उन्हें ना बख्शा जाए, यही न्याय की मांग है। हालांकि उन्होंने सीधे तौर पर ayodhya gang rape की घटना का जिक्र नहीं किया, यानी akhilesh yadav इस मामले में भी जांच के बगैर ही कार्रवाई का एक लिहाज से सरकार पर आरोप लगाते हुए नजर आ रहे हैं। उधर मायावती का जिक्र करें, मायावती ने आरोपी के खिलाफ सख्त कार्रवाई को जायज ठहराया है, सही ठहराया है। वो भी विपक्ष के एक सियासी दल के तौर पर अपनी बात रख रही हैं। उधर प्रशासन का मानना है कि मोइन खान से जुड़ी अवैध प्रॉपर्टी का आंकड़ा और बड़ा हो सकता है। प्रशासन का दावा यह भी है कि यह मामला सामने आने के बाद चूंकि कई लोगों ने शिकायत दर्ज कराई कि उनकी प्रॉपर्टी पर मोइन खान ने जबरन कब्जा कर रखा है, यानी अब मोइन खान के काले कारनामों की परतें धीरे धीरे खुलनी शुरू हो गई हैं। लोगों का डर खत्म हो रहा है, इसलिए वो खुलकर बाहर आ रहे हैं, बता रहे हैं कि आखिर मोइन खान मोइन मोइन खान ने उनकी प्रॉपर्टी पर भी कब्जा कर रखा है।
पेट का दर्द अखिलेश जी यादव को नजर नहीं आ रहा है, डी एन ए की जांच की याद आ रही है। इनके कारनामे samajwadi party की सोच प्रदर्शित करती है कि ऐसे लोगों को बढ़ावा देना, ऐसे अत्याचारियों का साथ लेना, ऐसे अत्याचारियों का साथ देना, पार्टी से निकालना, पद से हटाना दूर की बात है। उस कन्या की तड़पन महसूस याद नहीं हुई akhilesh yadav को।
तो इस तरह के जघन्य कर्म करते हैं उनके ऊपर एक्शन, पूरी तरह एक्शन होना ही चाहिए, बहुत ज़रूरी है।
और जैसा कि अभी सदन में भी मुख्यमंत्री ने कहा था, जो लखनऊ में घटना हुई जिसमें छेड़खानी की वारदात हुई, बारिश हुई थी, बारिश का पानी लोगों पर डाला जा रहा था, तो उसको लेकर के मुख्यमंत्री ने कहा कि अब सद्भावना ट्रेन चलेगी, अब बुलेट ट्रेन चलेगी।
मुख्यमंत्री अब के जो भाव है वो करेक्ट हैं बिल्कुल, और उनका उनको व्यक्त करने का भी उनका एक अलग यूनिक सा तरीका है। बिल्कुल बिल्कुल उन्होंने ठीक कहा ये।
अब ये पूरा मामला आपको बताते हैं आखिर था क्या। दरअसल ayodhya के पूरा कलंदर थाना क्षेत्र में बारह साल की बच्ची से रेप की जघन्य घटना अंजाम दी गई थी। आरोपियों ने बच्ची का अश्लील वीडियो भी बना लिया था और फिर लंबे समय तक उसे ब्लैकमेल करके घिनौनी हरकत करते रहे। इस मामले का खुलासा उनतीस जुलाई को तब हुआ जब पीड़ित बच्ची दो महीने की गर्भवती हो गई। समझिए कि बारह तेरह साल की बच्ची गर्भवती हो गई। बच्ची की मां ने मोइन खान और उनके नौकर राजू के खिलाफ एप्लीकेशन दी पुलिस में। आरोप है कि पुलिस ने उस पर भी कोई एक्शन नहीं लिया। इसके बाद विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल के साथ निषाद पार्टी के लोगों ने इस मामले पर आक्रोश जताया तो पुलिस ने मोइन खान और उसके नौकर को गिरफ्तार किया। बारह वर्षीय बच्ची, जी हां, परिवार के बारे में भी जान लीजिए। बारह वर्षीय बच्ची चार बहनों में सबसे छोटी है। पिता की दो साल पहले ही मौत हो गई है। घर का गुजारा उसकी मां और बहनों की द्वारा की जा रही मजदूरी से मिले पैसों से होता है। आरोप है कि लगभग ढाई महीने पहले पीड़ित खेत से मजदूरी करके लौट रही थी, तभी रास्ते में उसे राजू नामक एक शख्स मिला जिसने कहा कि बेकरी मालिक मोहित खान उसे बुला रहा है। वही मोहित खान जिसने वारदात को अंजाम दिया। आरोप है कि मोहित ने उसके साथ बलात्कार किया और उसका साथी या नौकर राजू ने इस पूरे घटनाक्रम का वीडियो बनाया। फिर राजू ने भी बच्ची के साथ दुष्कर्म किया। लंबे समय तक दोनों इस वीडियो के आधार पर बच्ची को ब्लैकमेल करते रहे, उसके साथ लगातार गंदा काम करते रहे, दुष्कर्म करते रहे। और बच्ची जब दो महीने की गर्भवती हो गई तब मामला सामने आया। पीड़िता की मां ने बताया कि जब हम शिकायत लेकर चौकी पर गए तो दारोगा ने हमसे कहा कि राजू का नाम इस एफ I R में शिकायत में रखिए, लेकिन दूसरा जो नाम है हटा दीजिए, यानी दूसरा नाम मोहित खान का, उस नाम को हटा दीजिए। तब जो पीड़ित परिवार था वो आ, उसने फिर एस पी तक जाकर शिकायत की, एस पी के सामने जाकर अपनी बात रखी। तब जाकर एस पी के दखल के बाद आखिरकार मोहित खान का नाम इस शिकायत में जोड़ा गया और कार्रवाई हुई। हालांकि अब मुख्यमंत्री के सामने जैसे ही पूरा मामला सामने आया, अब ताबड़तोड़ एक्शन हो रहा है, कार्रवाई हो रही है, बुलडोजर एक्शन हो रहा है। लेकिन दूसरी तरफ आप सियासत का पहलू भी समझिए कि आखिर एक तरफ जहां मायावती कह रही हैं इस मामले में कि जो कार्रवाई हो रही है ऐसे आरोपियों के खिलाफ और सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, उस कार्रवाई को वो जायज ठहरा रही हैं, जबकि दूसरी तरफ मोहित खान samajwadi party से जुड़ा हुआ है, तो akhilesh yadav इसमें भी सियासत खोज रहे हैं। वो कह रहे हैं कि डी एन ए टेस्ट होना चाहिए, उसके बाद अगर अधिकारी जिम्मेदार हैं तो उनके खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए। यानी कि इस पूरी प्रकरण में, कार्रवाई में वो इसमें भी सियासत खोज रहे हैं। बल्कि उनकी तरफ से होना यह चाहिए था कि वो खुलकर कहते कि भाई अगर मेरी पार्टी का भी कोई व्यक्ति है, सदस्य है, कार्यकर्ता है, उसने अगर ऐसी जघन्य वारदात अंजाम दी है तो फिर उसके खिलाफ भी कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए, कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए, किसी को भी बख्शा नहीं जाना चाहिए, फिर वह चाहे वो किसी भी सियासी दल से क्यों ना हो। अगर इस तरह का बयान akhilesh yadav की तरफ से आता तो शायद बहुत अच्छा संदेश इसके माध्यम से जाता, लेकिन akhilesh yadav यहां भी सियासत करते हुए नजर आ रहे हैं, यानी कि जो कार्रवाई हो रही है उसमें भी उन्हें शक नजर आता है।